हेलो दोस्तों, मैं सिमरनजीत सिंह स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल किसान अड्डा पे। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे pioneer 45S46 की कुछ कमियों के बारे में, क्योंकि इसकी जो अच्छाइयाँ हैं वो सभी किसान भाइयों बताते हैं, परंतु इस प्रजाति में कुछ कमियाँ भी हैं। इसके बारे में जो है मैं आज की इस वीडियो में किसान भाइयों आपको बताने का प्रयास करूंगा। इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करना जो है मत भूलिए। किसान भाइयों, जो pioneer कंपनी की 45S46 जो किसान भाइयों सरसों आती है, यकीनन इसका जो उत्पादन है किसान भाइयों हमारी अन्य जो सरसों की किस्में हैं उनसे काफ़ी किसान भाइयों अच्छा आता है और हर साल जो है इसकी बिजाई भी हमारे किसान भाई काफ़ी बड़े रकबे में करते हैं। परंतु इसमें जो है कुछ तीन कमियां किसान भाइयों, तीन से चार कमियां जो हैं किसान भाइयों मौजूदा समय में देखी गई हैं, वो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने का प्रयास करूँगा। सबसे बड़ी किसान भाइयों इस प्रजाति में कमजोरी यह है कि किसान भाइयों ये जो प्रजाति है, अगर आप इसकी कटाई समय से नहीं करते हैं तो किसान भाइयों इसकी जो दाने होते हैं वो फलियों से जो है किसान भाइयों झड़ना स्टार्ट हो जाते हैं, यानी कि ये आपके खेत में ही जो है जो है किसान भाइयों गिरना यानी कि गिरना जो है स्टार्ट हो जाती है। तो आपको किसान अगर आप यह किस्म का चयन कर रहे हैं तो आपको ये ध्यान में रखना चाहिए कि जब आपकी फसल पक जाए तो उसको आप किसान बिना देरी किए जो है जल्दी से जल्दी कटवा लें, क्योंकि अगर आप इसको ज़्यादा दिन तक रखते हैं खेत में, ज़्यादा पकाते हैं तो किसान उस अवस्था में जो है आपके दाने जो है ज़मीन में किसान गिर जाते हैं, जिससे आपका किसान नुकसान जो है वो हो सकता है। दूसरी किसान इस प्रजाति में कमी यह है कि किसान ये जो प्रजाति है ज़्यादा किसान सर्दी सहन करने की क्षमता नहीं रखती, यानी कि अन्य जो हमारी जो सरसों की किस्में हैं उनसे उनकी तुलना में जो है किसान ये जो है थोड़ा सर्दी ज़्यादा मनाती, यानी कि अगर आप इसकी जल्दी बुआई करते हैं तभी किसान ये जो है कामयाब है, यानी कि तभी आपको अच्छा उत्पादन निकाल के देगी यदि आप इसकी 15 से 20 अक्टूबर तक जो है इसकी बुआई कर दें। यदि आप इसकी पछेती बुआई करेंगे तो किसान बाद में ठंड आने पे जो है किसान इसमें जो है किसान इतना उत्पादन नहीं निकल पाता, जिससे किसान भाइयों आपका काफ़ी जो है ज़्यादा नुकसान होता है। यानी कि इसकी अगर आपको बुआई करनी है तो किसान भाइयों आप जो है अर्ली बुआई ही करें, पछेती बुआई में यह नहीं कामयाब है। और अन्य वैरायटियों की तुलना में जो है जो किसान इस प्रजाति की जो किसान भाइयों बीज है यानी कि जो वैरायटी है ये किसान ज़्यादा जो है सर्दी मनाती है। इसके साथ साथ किसान भाइयों इसमें जो है तना गलन की जो समस्या है किसान भाइयों वो भी कुछ जो है ज़्यादा आती है अन्य अगर हम लोग वैरायटियों से तुलना करते हैं, यानी कि जो हमारा रोग आता है तना गलन, उसकी कुछ समस्या जो है किसान भाइयों pioneer की 45S46 में पिछले कुछ वर्षों में देखी गई है और काफ़ी ज़्यादा जो है इससे नुकसान भी जो है इससे इस फसल में किसान भाइयों होता है। तो ये कुछ कमियां हैं किसान भाइयों जिनसे जो है आपको बचना होगा यदि आप इसकी बिजाई करना चाहते हैं। अगर आप इससे बच जाते हैं तो यकीनन जो pioneer की 45S46 है वो किसान भाइयों आपको 12 से 13 क्विंटल तक जो है उत्पादन एकड़ का दे सकती है यदि आप इसकी समय से बिजाई करें।
और इसके लिए समय इसमें आपको एक ध्यान ये भी देना पड़ेगा कि मार्केट में जो इसका बीज है किसान भाइयों बहुत ज़्यादा डुप्लीकेट बिक रहा है। तो किसान भाइयों आप जो है किसी विश्वसनीय जगह से ही इसका बीज लें, क्योंकि इसका जो बीज है मार्केट में किसान भाई बहुत ज़्यादा जो है नकली जो है किसान बिक रहा है। तो ये थी कुछ जानकारी किसान भाइयों, यदि आपको पसंद आई हो तो कृपया हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करना जो है मत भूलिएगा। धन्यवाद।